हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी लोग? I hope यार आप सभी अच्छे होंगे। तो यार आज हम फिर से खेलने जा रहे हैं Survive on raft. और आप देख ही सकते हो कि हमने अपने पिछले वाले एपिसोड में ना ये जो आप देख रहे हो प्लेटफॉर्म जिसके ऊपर हम खड़े हुए हैं उसको थोड़ा और ज़्यादा एक्सपेंड करा था, और उसी के साथ ही मैंने ये बेड क्राफ्ट करा था जिससे कि यार मेरे को रात में सर्वाइव ना करना पड़े। और उसी के साथ ये जो आप सुंदर सा ये फिशिंग पॉट देख रहे हो ना, मतलब एक तरीके से हमारा छोटा सा एक्वेरियम जिसके अंदर मछलियाँ घूम रही है, मैंने इसको बनाया था। बट गाइस यार मैंने आपसे ना एक चीज़ पूछी थी कि हम कैसे यार चीज़ों को मूव कर सकते हैं। अब समझ लो ये वाली जो चीज़ें मेरे को इसको यहाँ उठा के इस जगह पर रखना है, तो आपने मुझे बताया था कि आप ना एक्स के थ्रू इसको कर सकते हो। बट गाइस देखो अगर मैं एक्स से इसको हटाता हूँ ना तो ये डिस्ट्रॉय हो जाएगा, इसको यार मेरे को तोड़ना होगा। इसका मतलब गाइस यार इसमें ना ये बस टूटता है एक्स की वजह से। तो अगर आपको कोई चीज़ पता है कि समझ लो जो ड्रम है ना मेरे को उठा के यार बस यहाँ रखना है, तो ये मैं कैसे रख सकता हूँ? अगर आपको पता है तो मेरे को कमेंट सेक्शन में जरूर से बता देना। बट एनीवेज तो गाइस रुको, मेरे को ना आपको एक चीज़ दिखानी है, और वो जो चीज़ है मैंने इसके अंदर संभाल कर रखी है। और ओके ओके हाँ ये रही। तो आप देख सकते हो हमको एक गन मिली है, मुझे नहीं पता इसको यूज कैसे करते हैं, बट ये जो गन है ना भाई मैं इसको अभी वेस्ट नहीं करना चाहता। क्या पता ऊपर से कोई एरोप्लेन भगता हुआ जाए तो मैं इसको यूज करूंगा। मतलब गाइस मेरे को ना ये गन को देखकर ऐसा लग रहा है कि कोई ये ना लाइफ सेविंग गन है, हम इसको हवा में मारेंगे ना तो आसपास जो कलर है ना वो स्प्रेड हो जाएगा। मेरा मन कर रहा है एक शूट करने का, बट जहां पर मुझे ऐसा लग रहा है कि ये ना शार्क वार्क पर भी हमला करती होगी ये गन, तो इसको ना अभी मैं संभाल कर रख देता हूँ, क्योंकि अगर मैं मर गया तो मेरे हाथ से ये गन भी चली जाएगी। और इसकी मेरे पास अभी सेवन बुलेट्स है। तो सबसे पहले यहाँ चलते हैं। अब गाइस मेरे को ना यहाँ पर थोड़ा और अपग्रेड करना है, बट उससे पहले यार मैं खाना खा लेता हूँ। एक सेकेंड रुको, मैं सबसे पहले खाना खाता हूँ एंड साथ में मेरे को पानी भी पीना होगा। तो जल्दी से हमारा जो पानी है, ओके यहाँ पर पानी नहीं है, यहाँ पर पानी है, तो जल्दी से पानी पीते हैं। हाँ तो गाइस यार मैं ना ये बोल रहा था कि आप देख सकते हो यहाँ पर ना हर जगह पर ऐसे ही फैला हुआ है, एक ही जगह पर ना सारा का सारा सामान है, और जो बीच का एरिया है ना ये पूरा का पूरा इससे खराब लग रहा है। तो यार ये चीज़ ना मैं नहीं चाहता, मैं चाहता हूँ कि हर चीज़ ना अपनी अपनी जगह पर हो। जैसे कि अगर यहाँ पर पानी का एरिया है तो बस यहाँ पर पानी का ही सिस्टम हो कि यहाँ अगर मेरे को प्यास लग रही है तो मैं इस जगह पर आकर पानी पी लूंगा। तो यहाँ पर ना सबसे पहले मुझे स्लैब लगानी होगी काफ़ी सारी, तो मुझे सबसे पहले ना रोप बिल्ड करनी है। तो एक काम करते हैं, सारी की सारी जितनी भी रोप्स हो सकती है ना रस्सियाँ, मैं उनको क्राफ्ट कर लेता हूँ। अब यहाँ आना है, इसको बिल्ड करते हैं, बट इसको बिल्ड कैसे करूँ? ओके तो यहाँ से बिल्ड करते हुए चलते हैं। एक यहाँ लग गया, एक यहाँ लग गया, एंड यहाँ पर लगाते हैं। ओके तो मेरे हिसाब से जो इतनी जगह है ना मेरे को काफी लग रही है। अब यहाँ पर ना देखो, यहाँ पर हमारे पानी के आ जाएंगे जहाँ से हमारा पानी बनता है, और यहाँ पर हमारा ये कलेक्टर आ जाएगा। मैं आपको दिखाता हूँ, ये ये जो ड्रम कलेक्टर है ना मैं इसको यहाँ रख दूंगा, और यहाँ पर यहाँ हमारी चेस्ट आ जाएगी, मतलब सब लोग वहाँ पर ज़्यादा पानी हो गया तो हम लोग उस चेस्ट के अंदर रख सकते हैं। तो यही वाली जो चीज़ है ना मैं इस जगह पर भी बनाने वाला हूँ। तो यहाँ पर बनाते हैं, यहाँ पर आ गया, यहाँ आ गया, एंड जल्दी से इसको पूरा कंप्लीट करते हैं। मेरे हिसाब से शायद से मैंने वहां पर भी इतना ही बनाया। हाँ तो यहाँ पर हमारा खाने का आएगा, वहां हमारा पानी का सिस्टम आ गया सारा, और जो यहाँ है यहाँ हमारे खाने वाने का आएगा। तो सबसे पहले ना मेरे को थोड़ी बहुत चीज़ें और क्राफ्ट करनी होगी, जैसे कि हमें खाने का क्राफ्ट करना है तो इसको बिल्ड करते हैं। एक हमारा यहाँ आ जाएगा, दूसरा यहाँ पर आ जाएगा, एक यहाँ लगाते हैं। एंड जो लास्ट वाला है, अबे हैमर, अच्छा हथौड़ा ही टूट गया हमारा। ठीक है यार, जो हमारा हथौड़ा है वो ये रहा, मैंने इसको क्राफ्ट कर लिया। अब जल्दी से वापस से जो मेरे को खाने का था ना, इसको क्राफ्ट करना है। बस कितना ज़्यादा सही लग रहा है। अब यही चीज़ ना मेरे को यहाँ पर करनी है, बट यहाँ पर हमारा पानी वाला आने वाला है। तो यहाँ से जो हमारा वाटर वाला ना, क्या बोलते हैं इसको, वाटर मेकर, ठीक है। तो हमारा ये यहाँ पर आएगा। तो जल्दी से यहाँ रखना है हमें, एक यहाँ पर और दो यहाँ पर आएंगे। तो जल्दी से यहाँ लगा देते हैं। अब यहाँ पर ना हमारा ये जो वाटर कलेक्टर है ना, ये बड़ा सा ये आएगा। अब देखो इसको यार मैं मूव तो कर नहीं सकता, तो इसलिए मेरे को एक अलग से ही बनाना होगा। तो जल्दी से हैमर पकड़ते हैं अपने हाथ में, और जो हमारा वाटर कलेक्टर है ये रहा, वाटर टैंक बोलते हैं इसको, ठीक है। इसको बिल्ड करते हैं इस जगह पर। कितना ज़्यादा हैवी सा एकदम सही लग रहा है। मैं सोच रहा हूँ हमें तो थोड़ा बहुत और ज़्यादा एक्सपेंड करना चाहिए हमारे बेस को, जहाँ पर हम फार्मिंग भी कर सके। तो एक काम करते हैं, जल्दी से स्लैब लेते हैं एंड इसको बनाते हुए थोड़ा मैं एक्सटेंड कर देता हूँ एरिया को। ओके ठीक है ठीक है। जो हमारी स्लैब्स है, मतलब जो हमारी रोप रस्सियाँ हैं, वो ख़त्म हो चुकी है। और यहाँ पर शार्क आ रखी है भाई, रुको, शार्क को मेरे को मारना होगा। यार कितनी ज़्यादा एग्रेसिव लग रही है ये शार्क मेरे को, मैं भग जाए यहाँ से। सबसे पहले गाइस इस शार्क को खत्म करता है, मतलब भाई अब मेरे को इससे ज़्यादा डर नहीं लगता। और दुम दबाकर भाग गई वो। ठीक है ठीक है ठीक है, क्योंकि हम ना काफ़ी ज़्यादा अपग्रेड हो चुके हैं। बट एक सेकंड, तो गाइस आप देख सकते हो अभी ना हमारे पास ये नकली सी फिशिंग रोड है, और मैं नहीं चाहता कि इससे मैं मछलियों को पकड़ूं, तो हमें ना अपनी खतरनाक वाली फिशिंग रोड लेनी होगी। तो आप देख सकते हो ये रही हमारी फिशिंग रोड, बट इसको बनाने के लिए मेरे को रस्सियाँ चाहिए होंगी, और रस्सियों के लिए मेरे को सी वीड्स चाहिए होंगी। तो जल्दी से जो रस्सी है ना मैं इनको क्राफ्ट करता हूँ। अब फिशिंग रोड क्राफ्ट करते हैं, अब मैं बना सकता हूँ। हाँ तो मैंने फाइनली भाई फिशिंग रोड बना ली। और जो दूसरी वाली नकली सी फिशिंग रोड थी ना भाई, बेकार है, फेंको उसको। अच्छा यही अपग्रेड होगी क्या, मेरे को दिख ही नहीं रही। तो आप देख सकते हो गाइस ये है हमारी फिशिंग रोड। सबसे पहले ये ड्रम को ले लेता हूँ जो बैरल है, अब इसको फेंकते हैं। एंड अब आप देखना कि यार ये जो फिशिंग रोड है ना मेरे को काफी ज्यादा सही लग रही है। एंड इसमें ना लो रोलर टाइप भी है, आप देख सकते हो जो हमारा हाथ है ना उसको घुमा रहा है पकड़ के। यार क्या एकदम रियलिस्टिक लग रहा है मेरे को ये। तो मैंने यहाँ से सी बास करके एक मछली है, पता नहीं कौन सी मछली है, तो इसको ना खाने के लिए डाल देते हैं यहाँ पर। तो जल्दी यहाँ चलते हैं। और खाना कहाँ है भाई हमारा? वैसे मेरे को भूख और प्यास दोनों लग रही है, तो मेरे को ना जल्दी जल्दी से हर काम करना होगा। तो एक काम करते हैं, ये वाला जो एरिया मैं खाली कर देता हूँ। अब ये जो मछली है इसको मैं इस जगह डालता हूँ। अब यहाँ पर हमारे प्लैंक्स आएंगे जिससे कि पकना जाएगा। ओके ओके, बट हमारा पानी कहाँ है भाई? पानी, प्यास लग रही है मेरे को, पानी दो। सबसे पहले गाइस पानी पीते हैं। एंड ये जो आप बीच का एरिया देख रहे हो ना, मेरे को इस पूरे को खाली करना है, मेरे को इसको तोड़ने होगा क्योंकि मेरे पास और भी कोई ऑप्शन है ही नहीं। तो डिस्ट्रॉय, इसको भी डिस्ट्रॉय करते हैं। काश यार मैं इनको मूव कर सकता। और गाइस अगर कर सकते हैं तो भाई मेरे को कमेंट में बताओ कि इनको मूव कैसे करते हैं। और इसके अंदर ना पानी है, हाँ इसके अंदर पानी है। तो सबसे पहले ये जो मग है मैं इसको यहाँ रख देता हूँ।
जिससे कि ये वाला पानी वेस्ट ना जाए। तो जल्दी से इसको उठाते हैं, इसको पी लेते हैं। हमें बहुत ज़्यादा प्यास लग रही है। मतलब गाइस देखो, हम जितना ज़्यादा काम करेंगे ना उतनी ज़्यादा हमें थकान होगी एंड उसी के हिसाब से हमारी जो हंगर हेल्थ है ना वो कम होगी। तो हाँ भाई अब काफ़ी ज़्यादा सही लग रहा है। बट यहाँ पर ना मैं एक काम करता हूँ, चेस्ट भी बना देता हूँ। एक चेस्ट हमारी यहाँ पर आएगी और दूसरी वाली इस जगह पर आएगी। तो फाइनली भाई काफ़ी ज़्यादा सही वर्क कर लिया हमने, काफ़ी हद तक अच्छा लग रहा है। बट इस वाली चेस्ट के अंदर क्या है मेरे को, ओके तो यहाँ पर स्क्रैप्स काफ़ी सारी चीज़ें हैं, तो ये भी क्या पता है यार बाद में कभी काम आ जाए, तो मैं नहीं चाहता कि इन सभी को मैं ऐसे ही कहीं फेंक दूं। एक काम करते हैं, जो बैरल एंड जो वीड है ना यार, ये वीड जो है भाई लिटरली काफ़ी ज़्यादा काम की है, सी वीड, इसको मेरे को संभाल कर रखना होगा। और मेरे को वापस ही प्यास लगने लग गई यार, ये क्या सिस्टम है। ठीक है जल्दी से पानी वानी भरते हैं और उसमें पूरे में मैं पानी डाल देता हूँ, जिससे कि बाद में प्यास की समस्या ही खत्म हो जाए। तो ठीक है मैंने इसके अंदर पानी डाल दिया। अब सबसे पहले यहाँ पर प्लैंक्स डाल देता हूँ। ओके बट एक सेकंड यार, मैंने इनके अंदर वो तो डाला ही नहीं, हमें मग भी तो चाहिए होगा ना, तो हमें इनमें मग रखना है जिससे कि ये पानी एकदम प्यूरिफाई हो जाए। तो यहाँ से मेरे को मग भी क्राफ्ट करना होगा। ये रहे हमारे मग, इसको क्राफ्ट करते हैं। 2 से 3 में क्राफ्ट कर लेता हूँ, मतलब काफ़ी सारे क्राफ्ट कर लेते हैं। तो एक यहाँ लगाते हैं, एक यहाँ पर, एंड जो दो हमारे मग है वो यहाँ पर लगेंगे। ओके तो फाइनली काफ़ी ज़्यादा सही लग रहा है, सारे के सारे में पानी हो चुका है। अब यार मेरे को ये वाला एरिया भी काफ़ी ज़्यादा सही करना होगा, क्योंकि यहाँ पर तो हमारे खाने पीने का हो गया सिस्टम। और हाँ यार यहाँ मेरे को मछलियाँ भी तो डालनी होगी। और मेरे को अच्छे से याद है कि इसके अंदर मैंने हमारे खाने वाने का सिस्टम रखा था। आप देख सकते हो मेरे पास अभी 3 ये मछली है। तो एक काम करते हैं, ये ना मैं यहाँ पर रख देता हूँ, और एक मछली हमारी पक भी चुकी है। तो सबसे पहले जो हमारी मछली है उसको लेते हैं। अब इन सभी फर्नेस में मैं इनको रख देता हूँ। तो यहाँ आ गई, यहाँ पर, एंड then last वाली उधर आ गई। तो जल्दी से प्लैंक से मैं इनको हीट अप कर देता हूँ, जिससे कि पूरी अच्छी से पक जाइए। तो फाइनली भाई साहब क्या मस्त लग रहा है। अब गाइस मुझे ना ये चीज़ देखनी है कि मैं और क्या क्या चीज़ें हैं जो कि अभी क्राफ्ट कर सकता हूँ। आप देख सकते हो मैं ना अभी स्टेयर्स बना सकता हूँ, बट जो मेरे को नहीं बनानी। और ये क्या चीज़ है, इसके लिए मेरे को रस्सी बनानी है। ठीक है ठीक है, एक काम करते हैं, जो हम अपनी रस्सी है ना मैं उसको क्राफ्ट कर लेता हूँ। अब सबसे पहले हमको यही चीज़ बनानी है, तो मैं इसको बिल्ड करने वाला हूँ। मुझे नहीं पता यार ये क्या चीज़ है, रुको रुको इसको कहाँ बिल्ड करूँ मैं, मेरे को ये भी तो नहीं पता। रुको रुको मैं, मैं नहीं यार मैं नहीं कर रहा इसको, मुझे पता ही नहीं जब ये है क्या चीज़। बट उससे पहले गाइस हम, अ, मैं ना और भी चीज़ें क्राफ्ट कर सकता हूँ। आप देख सकते हो मैं एक बो जो धनुष होता है उसको क्राफ्ट कर सकता हूँ, और उसी के साथ साथ भाई कितने सारे जो हमारे बो है ना मैं उनको क्राफ्ट कर सकता हूँ। तो मैं काफ़ी सारे बो क्राफ्ट करने वाला हूँ अब। ओके तो मैंने 31 बो क्राफ्ट कर लिए, और आप देख सकते हो अब मैं किसी पे भी ताने वाने लगा सकता हूँ। और कहाँ पर गया भाई वो? और आप देख सकते हो ऊपर की साइड अगर आप देखोगे ना तो आपको एक शिप का आइकन, मतलब शिप का आइकन मिलेगा। शायद से यहाँ कोई जहाज वहाज आ रहा है क्या, मतलब गाइस मैं हो सकता है कि मेरे को ना यहाँ से गन वन निकालनी पड़ जाए। जल्दी से निकाल तो यार, मतलब हम यहाँ से जाने वाले हैं इतनी जल्दी। रुको रुको रुको, सबसे पहले गाइस मैं ना थोड़ी बहुत एमओ निकाल लेता हूँ एंड गन, गन को अपने पास रखता हूँ सबसे पहले। भाई मुझे समझ नहीं आ रहा हो क्या रहा है ये, गन कहाँ है, ये रही। मतलब गाइस हमारे पास ना कोई शिप आ रही है जिसको हमें बचाना है क्या? रुको यार मुझे बिल्कुल समझ नहीं आ रहा कि हो क्या रहा है ये। सबसे पहले धनुष को हटाओ अपने पास से, क्योंकि मुझे शिप के अंदर बैठना है, मुझे यहाँ रहना नहीं हल्का सा भी, मुझे जाना है यहाँ से। भाई कहाँ आ रही है शिप?
ले जाओ मेरे को। तो ओके, मेरे को दिख गई, मेरे को दिख गई, मेरे को दिख गई। ओए मैंने हेलो मिलाया उससे, शायद से वो यहाँ पर आ रही है। रुको, मैंने अपनी गन वन रिलोड कर लिया जिससे कि अगर शूट। ओ तो गाइस यार ये कोई, ये एक सेविंग लाइफ गन है जिससे कि ये हमें, हम भाई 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 ये हमारे बाद में काम आएगी। बट जैसा कि आप देख सकते हो हमारे पास एक शिप आई है, बट ओके तो ये रियल पर्सन है। ठीक है, हमसे बात करो सर। तो ये बोल रहा है ग्रीटिंग डोंट बी शाय, शर्माओ मत। ठीक है ठीक है, मैं समझ गया। तो ओके, तो हमें ये रूल बता रहे हैं, शायद ये कोई ना ये मर्चेंट है जो हमसे सामान खरीदेगा और बेचेगा। तो आप देख सकते हो यही वो चीज़ थी जो कि मैं क्राफ्ट कर रहा था, जहां पर हम अपने ताने वाने लगा सकते हैं। एक बार मैं मेरे, मतलब मेरे को लगा कर देखना है यार, ताने मार के देखना है। इसके ऊपर ताने मारते हैं, ये एकदम सेंटर में मारूंगा मैं ये, बट अबे लगा ही नहीं सेंटर में, बट कुछ नहीं होता। सबसे पहले गाइस एक काम, ओके ओके, तो मैं यहाँ से इसको परचेज भी कर सकता हूँ। और अगर आप देखो ना राइट हैंड साइड में सबसे ऊपर की तरफ ये हमारी करेंसी है जो कि मेरे पास जीरो रुपये है। तो मेरे को ना रुको यार, मैं ना सबसे पहले वो हटाता हूँ, मैं मैं मारना नहीं चाहता इस बंदे को, काफी ज्यादा शरीफ सा लग रहा है मेरे को ये। तो गाइस आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा है लो प्राइस किसका है एंड ज्यादा प्राइस किसका है। तो ज्यादा जो प्राइस है ना वो आप देख सकते हो ये दे रहा है भाई एक मछली के ज्यादा प्राइस दे रहा है और गाजर के ज्यादा प्राइस दे रहा है और एक ब्रेड है भाई, ब्रेड तो है ही नहीं हमारे पास, बट ये एक बोर स्किन है उसके बहुत ज्यादा प्राइस दे रहा है। बट मेरे पास इनमें से कुछ भी नहीं है यार, मैं क्या करूंगा। मेरे पास यहाँ पर काफी सारी चीजें हैं एंड आप देख सकते हो, क्या पता ये इसको खरीद ले। तो सबसे पहले इसके पास चलते हैं। एंड मैं मर रहा हूँ क्या? रुको, मेरी हेल्थ जा रही है यार। पानी पानी पानी, मेरे को पानी नहीं, सबसे पहले मैं खाना खाऊंगा, पानी बाद में पियेंगे। सबसे पहले गाइस यहाँ से पानी पी लेते हैं, मैंने खाना खा लिया। ओके जल्दी से भाई ये ये चला ना जाए यहाँ से, मेरे को लग रहा है कि ये चले जाएगा। तो जल्दी से पानी वानी पीते हैं एंड इसके पास चलते हैं, देखते हैं ये हमें क्या कहना चाह रहा है। तो भाग कर चलो। ओके तो भैया जी क्या बेच रहे हो पहले हमको ये बताओ। तो ये एक चेस्ट है, शायद से मेरे को इसको ओपन कर रहा है एंड यहाँ से जो भी चीज़ मैं बेचना चाहता हूँ ना मैं यहाँ से बेच सकता हूँ। एंड आप देख सकते हो मेरे पास 200 करेंसी आ गई एक तरीके से। क्या मैं ये भी बेच सकता हूँ? हाँ, बट मैं नहीं बेचना चाहता ये, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मेन है। अब इसके बाद ये जो स्क्रैप्स है मैं इसको भी सेल कर देता हूँ। काफ़ी ज़्यादा सही प्राइस मिल रहा है, मैं ये नहीं बोलूँगा कि बहुत बेकार प्राइस में बेच रहा हूँ मैं इसको। तो जितने भी है ना मैं इन सभी को बेच देता हूँ। तो मेरे पास सेवन हंड्रेड, ओ, ओ, ओ भाई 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 काफ़ी ज़्यादा अमीर हो जाऊंगा मैं तो यार। ऐसे एक काम करते हैं, जो भी चीज़ मेरे को दिख रही है मैं वो सभी का सभी बेचने वाला हूँ। एंड आप देख सकते हो हमारे पास थाउजेंड से ज़्यादा करेंसी आ चुकी है। मैं देखता हूँ यार मेरे पास तो काफ़ी सारा सामान है, बट यार यहाँ पर रात हो रही है। मैं एक काम करता हूँ गाइस, मैं ना सो जाता हूँ एंड नेक्स्ट डे जो हमारा व्यापारी है ना मैं उसे ट्रेडिंग करूंगा। ओके ओके, तो मुझे लगा कि यार ये चले जाएगा, बट भाई काफी ज्यादा समझदार है, गया नहीं वो मेरे को छोड़कर। बट एक काम करते हैं, यहाँ पर ये जो जितना भी कूड़ा कबाड़ है ना, मुझे पता नहीं भाई लिटरली आखिर ये है क्या, इन सभी को कलेक्ट करते हैं और उसको बेच देते हैं। ठीक है भाई, हाँ हाँ ठीक है भाई, क्यों सल्यूट कर रहे हो इतना मेरे को। एक काम करते हैं जल्दी से जो भी आलतू फालतू का सामान है ना मैं बेच देता हूँ, क्योंकि इससे मेरे को करेंसी मिलेगी एंड मैं इनसे ना और भी काफ़ी सारी चीज़ें खरीद सकता हूँ। तो जल्दी से यहाँ पर सेल कर देते हैं जो भी हमारा ये जो लोहे वोहे की चीज़ है ना, ये मुझे पता है गाइस ये मेरे काम की हो सकती है, बट इस समय मेरी ये काम की नहीं है, तो मैं अभी इसको बेच रहा हूँ। एंड आप देख सकते हो मेरे पास 2000 से भी ज़्यादा पैसे हो चुके हैं, बट ये शो क्यों नहीं कर रहा कि मेरे पास कितने ज़्यादा पैसे हैं। हाँ तो आप देख सकते हो अराउंड मेरे पास 3000 हो चुके हैं, बट शायद से इस चेस्ट के अंदर ना थोड़े बहुत और हमारे पास जो स्क्रैप्स है वो रखे थे। तो काम करते हैं साथ के साथ मैं ये भी बेच देता हूँ। बट मछली मछली जल की रानी है, मगर ये तो शार्क है, वैसे शार्क भी मछली होती है। भाई आई कहाँ से है ये, रास्ता ही तोड़ रही है मेरा जाने आने का। बट ओके, सबसे पहले इसको ओपन करते हैं, इसको यहाँ से सेल कर देते हैं। हमारे पास अराउंड 2900 अराउंड ना कॉइन्स हो चुके हैं। तो यहाँ से अब मैं क्या क्या चीज़ें खरीद सकता हूँ। ये वाली गाइस मैं ड्रेस खरीद सकता हूँ, बट ये 20,000 की ड्रेस है जो कि इस पुतले ने पहन रखी है। भाई देखने में कितना ज़्यादा रियल लग रहा है यार ये। और यहाँ पर ये क्या चीज़ है, ब्लूप्रिंट मेरे को नहीं चाहिए। यहाँ पर अम्ब्रेला है यार, क्या क्या चीज़ें बेच रहा है। ये प्रिंटर है, मैं एक काम करता हूँ इससे ये चीज़ खरीद लेता हूँ। एंड मुझे देखना है कि ये जो प्रिंटर है दिखता हुआ है यार, इसमें प्रिंटर भी होता है यार। ये काम क्या है मेरे को यही नहीं पता कि आखिर प्रिंटर से होता क्या है। और यहाँ पर फोन प्लेट, ये ये मुझे नहीं पता यार वो क्या है। ओके तो यहाँ पर एक टॉर्च है जो कि बहुत ज़्यादा महंगी है, मैं इसको परचेस कर लूँ क्या गाइस? परचेस कर लेते हैं। मैंने यार इसको परचेस कर लिया टॉर्च को। एंड टॉर्च अपने हाथ में रखता हूँ मैं, देखना। वाह ये ब्राइट, रुको रुको, आप ना ध्यान से देखो, ये ब्राइट कर रही है टॉर्च। आप ध्यान से देखोगे ना तो ये ब्राइट करे। रुको मैं ना रात करता हूँ एंड उसके बाद देखते हैं कि ये जो टॉर्च आखिर कितना ज़्यादा उजाला करती है। ओके गाइस तो यहाँ पर नाइट हो चुकी है। एंड अबे ये तो कुछ ज़्यादा उजाला नहीं कर रही, बट मुझे लगा था बहुत ज़्यादा उजाला करेगी, बट आप देख सकते हो इसने इतना ही उजाला करा है। बट हाँ यार एक हज़ार रुपये, वैसे एक हज़ार रुपये बहुत ज़्यादा होते हैं इन सब चीज़ों में, तो भाई काफ़ी ज़्यादा सही है। कई मतलब सही ट्रेड कर ली मैंने इससे। और ये जो अम्ब्रेला मैं सोच रहा हूँ यार ये भी खरीद लेता हूँ, देखते हैं कि ये जो अम्ब्रेला आखिर है क्या भाई, क्या किस काम आता है ये। तो ये हटाओ, क्योंकि बारिश वारिश तो इतना होती भी नहीं है। और मेरे हाथ में अम्ब्रेला तो आ चुका है, बट इसका मैं यूज़ ही नहीं कर पा रहा, आप देख सकते हो। पता नहीं यार मेरे को इस अम्ब्रेला का क्या यूज़ है। अब साथ में ये पता नहीं ब्लूप्रिंट रूफ एंगल, नहीं ये नहीं चाहिए मेरे को यार, ये काफ़ी ज़्यादा महंगा महंगा सामान बेच रहा है मेरे को। ये आइसलैंड स्कैनर भाई ये ले लेता हूँ, भाई थ्री हंड्रेड रुपीज़ का है। ओके तो हमारी एक न्यू रेसिपी अनलॉक हुई है, तो मेरे को देखना होगा कि कौन सी रेसिपी अनलॉक हुई है हमारी। ठीक है यहाँ ओके तो आप देख सकते हो हमें एक ये चीज़ मिल चुकी है जिसके लिए हमें एक माइक्रोवेव ओवन चाहिए और भी काफ़ी सारी चीज़ें चाहिए, और उसमें अम्ब्रेला भी था जो कि मैंने ले लिया। और हमें एक मॉनिटर चाहिए और एक माइक्रोवेव ओवन। देखते हैं यार ये ओके तो मेरे को मॉनिटर तो यहाँ दिख गया, बट माइक्रोवेव ओवन कहाँ पर है? मेरे को मॉनिटर दिख चुका है, तो हमने ये भी खरीद लिया। मैं एक बार देख तो लूँ मॉनिटर दिखता कैसे यार इसके अंदर, हर चीज़ डब्बे डब्बे यार। आप देखो गाइस एक बार कितना ज़्यादा सही लग रहा है यार ये सब। हमने इन अंकल जी से काफ़ी सारी चीज़ें परचेज कर ली है, तो अभी के लिए टाटा बाय बाय। आप ना नेक्स्ट डे आना एंड काफ़ी सारी जो जो हमें चाहिए ना वो सारी की सारी चीज़ें देना। बट हाँ गाइस कुछ भी बोलो काफ़ी ज़्यादा मज़ा आया मेरे को इनसे मिलकर यार।
मैंने सोचा ही था कि इसके अंदर ऐसे भी कोई लोग होते हैं, बट अगर ये ऐसा बंदा है तो क्या ये मेरे को यहाँ से बचा कर ले जाएगा इंसान बस्तियों में? रुको मैं इससे बात करके पूछता हूँ यार, क्या ये हमें यहाँ से ले जा सकता है? हेलो सर, एक बार मेरी तरफ देखो, ये तो लंबे भी बहुत ज़्यादा है ये। हेलो सर, मुझे एक बार बताओ यार, आप मुझे यहाँ से ले जा सकते हो? उसके बदले जो भी मेरे पास सामान है ना, जो भी, मैं वो सारा का सारा आपको दे दूंगा। सल्यूट मत करो यार प्लीज़, मैं, मैं, मैं बता रहा हूँ मार दूंगा आपको। इसको मारने का मन करता है यार मेरे को, सर बता रहा हूँ। बट हाँ गाइज आप देख सकते हो इसने मेरे को काफ़ी सारी चीज़ें दे दी। वो बात अलग है कि काफ़ी ज़्यादा महंगा सामान दिया इसने, बट हाँ मजा आ गया। नेक्स्ट वाले एपिसोड में ना मैं सोच रहा हूँ कि यार मैं ना इस चीज़ को क्राफ्ट करूंगा। मैं भी आपको दिखाता हूँ वो क्या था। अ, उसके लिए मेरे को शायद से हैमर पकड़ना होगा। एंड आप देख सकते हो ये जो आप मॉनिटर टाइप देख रहे हो ना, आइसलैंड स्कैनर, हम इस चीज़ को क्राफ्ट करेंगे, बट इसके लिए मेरे को रेडियो चाहिए एंड एक माइक्रोवेव ओवन चाहिए। वो हम देखेंगे यार हमें कैसे चाहिए होगा। बट काफ़ी ज़्यादा मजा आया मेरे को इस वाले एपिसोड में। तो यार अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को एक लाइक कर देना, और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो यार चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर लेना। इतने मैं इन अंकल जी थोड़ी बहुत बातचीत कर लेता हूँ। तो बस यार मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।